कि अब दोस्तों नौश्कार कैसे आप सब उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल सेलेक्षिन मेंटर पर और मैं चाहता हूँ की जैसा कि आपको मालूम है कि जैसे हम लोग त्यारी कर रहे हैं व जिससे कि आप सब को मालूम है कि दो तीन मेने में एक्जाम होने वाले हैं जैसा कि टेंडर नोटिस के बाद से चीजें चल रही हैं असा लग रहा है कि दो तीन मेने में एक्जाम हो जाएंगे तो हम जो अंतिम त्यारी है उससे परफेक्ट करना चाहते हैं और इसी सिलसले में हम लोग प्रैक्टिस सेट की और गौर कर रहे हैं प्रैक्टिस सेट की और जारा ध्यान दे रहे हैं और इस क्रम में जनरल स्टेडी के जो प्रैक्टिस सेट हैं यह आपको अवेलेबल होने शुरू भी हो गए है तो जो हमारे चैनल पर अब जो आपको प्रैक्टिस सेट म आपको मिलना शुरू हो रहा है तो हम लोग reasoning GS को continue कर रहे हैं और maths को जल्दी continue कर रहे हैं target है हमारा कि हम 45 जो set papers हैं उसको पूरा का पूरा solve करें और पूरा का पूरा solve करके हम इसको अपने आपको जो है पूरा गिखा सकते हैं बता सकते हैं अपने पक्ष में ला सकते हैं और अपने पक्ष में ला सकते हैं सो लेट स्टार्ट करने से पहले जब तक मैं reasoning का सेट खोल रहा हूं देखिए सेट पेपर यही है इसका हम लोग GS का सेट लगा चुके हैं यह सेट नमबर 1 GS लग चुका है इसका और इसी सेट का हम लोग reasoning जो है वो लगाने जा रहे हैं तब तक मैं reasoning का सेट पेपर open कर रहा हूं तब तक सबसर रिक्वेस्ट है हमारी की प्लीज अब तक हमारे आपको इ प्रते की कीमत समान है कि इसके लिए ये तो आधा question हो गया, आधा question और solve करने के लिए हमको कथा number 1 या कथा number 2 है, इन दोनों में से किसकी सायता लेनी पड़ती है, जरह देखते हैं लिखा 18 पेनों के कुल क्या होगी दिए इसमें से प्रते की कीमत समान है प्रते की लागत का 1 चौथाई 50 रुपए, प्रते की लागत का 1 चौथाई 50 रुपए, जितने भी पहने उनकी लागत, मान लेते हैं प्रते की लागत X रुपए है, प्रते की लागत कितनी है, X रुपए है, तो X के लिए वो भोल रहा है प्रते की लागत का एक चौथाई पचास रुपई, इसका एक चौथाई, यानि वन बाई फोर, इसका वन बाई फोर जो है, वो कितना है, इसका वन बाई फोर, फिफ्टी रुपीज है, इसका यह बोलाग है, कि इसका वन बाई फोर जो है, वो फिफ्टी रुपीज है, तो इसका मतलब अगर एक की मिल गई है तो इसे multiply by 18 कर देंगे तो ये जो है कीमत निकल आएगी किसकी ये कीमत निकल आएगी 18 पिन की तो इसका मतलब कथन एक से ही हमेरा answer आ जाएगा कथन दो की जुरूत नहीं है लेकिन देखते हैं कि क्या कथन 2 से answer आएगा कथन 2 कह रहा है ती तीन पैनों की कुल लागत से 200 रुपए अधिक है तो इसका मतलब और गया है इसको आप घटा देंगे इसका मतलब दोनों कथोनों में से किसी भी एक कथन को चाहे एक और चाहे दो किसी भी एक कथन का यूज का लिया जाए तो आपका answer आ जाएगा इसका मतलब यहाँ पर जो answer होगा option number C जो है कथन एक या दो परियाप्त है ठीक है यह answer आपका सही है चली आगे की तरफ बढ़ते हैं अगले question की तरफ बढ़ते हैं next question में देखते हैं क्या कर रहा है अगले question में मेटा का गया है कि यह जो यहाँ पर का गया है एक समूह में उतनी ही मुर्गिया है जितनी बेड़ देखे यहाँ पर का गया तो फिर X ही भेड़ भी हो जाएंगी, भेड़ों की संख्या भी क्या हो जाएगी, X ही हो जाएगी, इसके बाद कहा गया है, पुरुष बक्रियों से दो गुना है, तो पुरुष और बक्री दोनों का मुर्गी और भेड़ के साथ भी यहाँ पर कोई relation दिखाते हुए नहीं दिखाई दे रहा है, तो बक्रियों से दुगना है और बक्रियां भेड़ से दुगनी है, भेड़ कितने है, X है, तो बक्रियों कितनी होंगी, 2X, यही तो कागया है, 2X हो जाएगी, बक्रियों की संख्या होगी हमारे पास में, 2X, अब जाद देखे, अब बक्रियों से प पुरुष कितने होंगे 2x का दो गुना यानिकी 4x तो गुना यानिकी 4x तो 4x कौन है यह पुरुष है तो अब हमको यहां से पता चल गया कि मुर्गियां x हैं भेड एक्स हैं बकरियां 2x हैं और पुरुष जो हैं वो 4x हैं यह तो हो गई इनकी बात लेकिन यहां पर question आके कहा गया यदि पैरों की संख्या पैलों की कुर गर्णा जो है वो चवाले से तो देखते हैं इनके कुल पैर कितने होंगा अगर मुर्गी है तो एक है तो इनके 2 पैर होंगे भेड है तो इनके 4 पैर होंगे बकरी है तो एक बकरी के 4 पैर होते हैं पर यहां तो दो एक्स ब X और वहाँ पर कहा कितना गया духов कितनी है 144 तो आपको पर डिशा क्या गया है है तो चार पैर वाले जनवर क्वर कौन से है यह दो कौन है ठोड़ißeव दूस्री बकरी चार व्रमा 있यें अगर जनव में तो यहांपर एक्र यहां पर घानवर है तो खी कीमत यह पर दो है यहां पर 4 पैरवले जानवर है, 2-1 जानवर है, तो इसका मुतलब 2-2-4 हो जाएगा, तो बताइए, कुल 4 पैरवले जानवरों की संख्या कितनी होगी, 6 होगी, तो हमारा correct answer क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा, ठीक है, अगर किसी को कुशन नहीं समझ जाएगा, तो आपको यह से देखिएगा, तो आपको यह आसानी से समझ जाएगा, ठीक है, तो आप चलते हैं, आगे अगले कुशन की तरफ, अगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं, तो हमको यहां पर पता चलता है कि 73rd question है, 13th question है, 13th question में का गया है, विपरीत क्रम, वडमाला में, 22 और से 12 अक्षर क कि दाइयोर कौन सा आठों आक्षर है, देखिए, अब जड़ा समझ यह चीज को यहां पर, यहां पर लिखा हुआ है कि विपरीत क्रम वडमाला है, देखिए, वडमाला का जो क्रम होता है, वो A से लेकर के Z तक होता है, आपको ही मालूम है, A से लेकर के Z तक, A जो है यह प अब उसने कहा है बारवे अक्षर के सबसे पहले तो कहा गया है बाई से बारवे अक्षर के दाइं तो यहां एक है इस जगह पर यहां पर एक है अगर यहां पर एक है अगर यहां पर एक है तो आप जड़र देखिए इसमें कहा गया है कि बाएं से बारवे अक्षर के बाएं से बारवें अच्छर के कितने दाइं और आठवाँ बाएं से बारवें अच्छर के दाइं और आठवाँ तो यही चीज मैं आपको बताना चाहता हूं यहां से कि बाएं अच्छर के बारवें अच्छर में हम जाएंगे तो फिर लेफ्ट साइट से उसने का आए कि पहले बारा जाए और आगी जाने के लिए और आगी जाने के लिए ऑप मापा जाना पड़ता है, माइनस कर देते हैं, तो हम कुल मिला करके, एक से बीश्वे स्थान पर आ गए, अब वड़ माला का करम उल्टा है, वड़ माला का करम उल्टा है, तो जड़ से ले करके बीश तक, तो जड़ में बीश माइनस कर दीजे, समझ में आ रही बात की नहीं आ रही तो अभी कितने लेटर आगे बचे होंगे ए तक जानने के लिए आप खुछ सोच के देखे 26 तो होते हैं टोटल और हम यहाँ पर 20 वे पर हैं यानि 6 और आगे हैं 6 आगे हैं और यह 7 वा है एनि इसके आगे 6 लेटर सभी और बचे हैं तबी तो यह 20 है और यह 6 है तो इसका मतलब इधर से 7 वा लेटर है एसे 7 वा लेटर चलेंगे तो कौn सा आएगा जी आएगा तो इसका करेक्ट असर कैंद इसका करेक्ट असर आपका जी है यानि यह option number 4 है ठीक है आपके भी सोल में आ गया होगा चलिए आप देखते हैं अंगले कुषिन की तरफ पड़ते हैं यदि अंग्रे जी वनमाला को चार भागों में बाटा जाए अंगली जी वणमाला को चार भागों बाटा जाए लेकिन इसमें कहा गया पहले परअंतिम वणाप्चर को छोड़ देना है मतलब ए से लेकरके आप के फिरसीत meant ए से लेकरके जिड तक तोड़ना है पुरी वर्णमाला को पुरी वर्णमाला को A से लेकर के Z तक तोड़ना है और तोड़ने के बाद ये कह रहा है कि A को छोड़ देना है और Z को छोड़ देना है अब कितने बचे आपके पास बताईए 24 बचे ना लेटर का हो जाएगा छे लेटर का गैप मतलब अब इसको ऐसे समझ यह है एक के बार हम बी से चलना शुरू करेंगे और चार छे लेटर रखना है तो वी सी डी ए ए ए ए और जी यह हो गए छे तो कहने का मतलब यह है कि दो से लेकर के दो से लेकर के साथ तक एक ग्रूप हो गया उसके अगला ग्रूप जो शुरू होगा वो आठ से लेकर के कितने तक जाएगा बताइए दो से साथ तक था तो आठ से तेरा तक जाएगा अगला ग्रूप तेरा तक है अब अगला ग्रूप जो है वो चौदा से शुरू होगा त कह रहा है कि प्रतेग भाग को reverse कर दिया जाता है यानि कि 7 की जगह 2 और 2 की जगह 7 रखा जाता है 13 की जगह 8 और 8 की जगह 13 रखा जाता है इसी तरह 19 की जगह 14 और 14 की जगह 19 रखा जाएगा तो अब जरा ये कह रहे हैं कि जब reverse कर दिया जाता है reverse कर दियाता है तो बाएं से 18 अच्छर कौन सा होगा बाएं तो यही है अब बाएं से 18 अच्छर तो इस जगा पर आने वाला होगा यह वाला यह वाली जो जगा है यहाँ पर 18 अच्छर आएगा अब यही चीज़ हमें थोड़ी समझ नहीं है यहाँ पर आएगा देखें यह क्योंकि यह अलदा तो 19 वाएं पर यह है मैं 18 अब 18 पर आएगा कौन क्योंकि 14 नंबर तो चला गया है किस पर 19 पर तो 14 के बाद यह 15 15 कहाँ आएगा किसी पर आएगा आएगा कि नहीं आएगा 14 गया रिवर्स करना है न 14 गया 19 पर और 19 गया क्या नाम है 15 गया कहाँ पर या इस वाले प्लेस पर यही वाला जो प्लेस है यही तो आपका यही तो आपका 22 से ठारवा है यही तो 22 से ठारवा है यही अब बताएगा पंदरवा लेटर जो है वो ही इसका एंसर होगा और पंदमा लेटर कौन होता है तो इस question का correct answer क्या होगा इस question का correct answer होगा option देखने कौन सा है यह option number 2 इस question का correct answer क्या होगा 2 होगा ठीक है बहुत ही simple सी है अब आप चाहें तो उल्टी वणमाला भी लिख सकते थे लेकिन यह तो मुझे बताने में समय लगा है आपको करने में समय नहीं लगेगा अराम से अब कोई भी यहाँ पर अभी आप लिखोगे अगर आप इसको लिखना शुरू करोगे तो इसको बार-बार reverse करके लिखोगे इसके reverse करने से हमें क्या मतलब है कोई use ही नहीं है इसके reverse करने से भी कोई use नहीं है तो हमें तो अठारवी जगा पर reverse करना है इसलिए इसके practice हमें आपर करिए इसका ध्यान रखें नहीं ठीक है समय बचाने के लिए कापी ज़रूरी है चलिए अगले question की तरह पढ़ते है सदर्ष धूनता है एकदम ठीक है जैसे कि feeder feeder का मतलब है feeder का संबंद जो liberate से है आपको वही संबंद बताना है कि इनमें में से किसका है feeder का मतलब होता है बेडी पैरों को रोक के रखना चरहे बेडी होती है उसको feeder बूल रहे है और यह liberate deliberate का मतलब आजादी देने वाली चीज़ है आजाद कर दे जो, मुख कर दे तो इसका मतलब एक दूसरे के क्या है opposite है तो हमें opposite वाला column ढूड़ना है अब यहाँ पे लिखा है shackle और यहाँ लिखा है loose shackle का मतलब होता है हत्कड़ी और loose का मतलब होता है हत्कड़ी को छोड़ देना तो एक तरीके से यह इसका correct answer हो गया पहले ही option सही हो गया यह opposite है बाकी common, घुसली, routine, novel और secular, और clinical आप देखे बिलकुल भी opposite नहीं है कोई भी opposite नहीं है तो इसका correct answer क्या आएगा इसका correct answer option number बन आएगा चलिए, अगले question की तरह बढ़ते है अगला question देखे क्या कहता है question number 79 sorry, 76 76 कह रहा है एक डौड प्रतियुकता में एक डौड प्रतियुकता में रेखा 10 second margin से रेखा 10 second margin से माला से पहले आईए अच्छा जी तो इसका मतलब यह है यहाँ पर इसको जड़ा select करते है और इसमें कहा गया है कि 10 second margin से माला से पहले आईए कौन माला से पहले आईए रेखा तो रेखा को पहले लाना है हमें यह हमने रेखा लिख दिया यहाँ पर रेखा पहले आई है किस से माला से तो हमने माला से पहले कर दिया रेखा को और यह भी कहा गया है कि 10 second पहले आई है तो हमने आपे 10 लिख दिया ठीक है ओके आगे दिखते है फिर लिखा है लिखा है इनिका इनिका आरुशी से 12 second पहले आई तो पहले कौन आया, इनिका, तो हमने इनिका को पहले लिख दिया, इनिका, और ये पहले हैं किस से, आरुशी से, तो आरुशी, कितना पहले हैं, 12 सेकंड पहले हैं, तो यहां 12 लिख दिया हमने, फिर लिखा है, और वसंथा गौरी से 18 से पहले आई है, तो वसंथा पहले पहले है कि दिए गए और जबम से लगाना है तो जब हम क्रम से लगाएंगे तो दिखे यहाँ पर कहा गया है कि फिरसे देखते हैं एक बार पृतियुक्ता में देखा 10 सेकंड मार्जिन से माला से पहले आईए, इनका आरुशी से 12 सेकंड पहले आईए, वसंथा गौरी से 18 से पहले आईए, अब देखें, यहां से अड़ेस्ट करना है हमें, लिखा है माला वसंथा से 1 सेकंड बाद आई, तो जब माला वसंथा से 1 से सेकेंड बाद आई है तो इसका मतलब यह हुगा कि हम पहले यहां पर वसंता लिखें है और इसके बाद जो है इसके बाद जो है लगा देकर इसको माला को जस्ट बाद क्योंकि एक सेकेंड पहले आई ठीक तो इसने कहा है कि माला वसंता से एक सेकेंड बाद आई है तो माला बाद में आ गई वसंता आ गई आ गई ठीक है इसका मतलब आप देखे ये हैं माला और ये हैं वसंता यानी माला का स्थान वसंतboarding के ठीक पीचे रखा जाएगा ठीक पीचे के बाद ध्याम रखना है क्यूंकि यहां तो तो 10 सेकुंड का अंतर है इसके बाद आगे कोश्चन लिखा हुआ है गोरी के 2 सेककंड ज़्सारि इनका गोरी के 2 सेकंड बाद आईये अब इनका और गौरी का संबन दिखाया जा रहा है कि गौरी के दो सिकेंड बाद आई है यानि गौरी पहले आई है और इनका जो है वो इनका जो है वो बाद में आई है अब दिये गए दोस्तों में आपको प्रतियुक्ता में कौन से स्थान कौन सती से स्थान पर है यह आपका अब सबसे पहले तो इस data के साथ हमें क्या करना है क्रम बनाना है क्रम बनाने में आपको दिख रहा है कि रेखा जाए वो माला से आगे है ये बात आपको दिख रही है आपको इस क्रम में रेखा माला से आगे दिख रही है और ये भी दिख रहा है कि माला से आगे बसंथा भी है माला से आगे बसंथा भी है और माला से ठीक आगे बसंथा है तो जब माला से ठीक आगे बसंथा है और माला से 10 सेकेंड आगे जो है भई कौन है? 10 सेकेंड आगे जो है वो रेखा है तो इसका मतलब यह हुआ कि वसंथा क्या आगया हमें कौन रखना पड़ेगा लेखा रखना पड़ेगा यह तो करम सही हो गया समझ में आगया अब बात आ रही है इनका और गौरी की यह कह रहे हैं कि गौरी जो है गौरी जो है वो इनका से गौरी जो है वो इनका के दो का मतलब यह हो गया कि हम इसको इस तरीके से लगा सकते हैं कि माला को रखेंगे हम किसके आगे गौरी के आगे गौरी के आगे रख दिया और जब माला को गौरी के आगे रख दिया तो इनका का इस्थान तो हमने आपको पहले ही बता रखता है इनका इसके पीछे हैं फिर गौरी फिर इनका और फिर आरुशी ठीक है अब question पुछा गया है प्रतियोक्ता में तीसरा कौन आया है तो आप देखें प्रतियोक्ता में तीसरा कौन आया है मला आही है तो पस इसका answer क्या हो जाएगा ठीक है यह हो गया आपका question no.76 चली अगले कुश्शन की तरह पढ़ते हैं और अगला कुश्शन कहा रहा है नीचे दिये कथन को पढ़ हैं जिसके अनुसरन में दो निसकर्स दिये गए हैं और निड़ा लिये गए हैं कथन में कौन सा निसकर्स अनपालन करता है कुछ पत्थर रतन है कुछ पत्थर जो है तो कुछ रत्न जो है, वो मोती हो गए, ये रत्न जो है, वो मोती हो गए, फिर कह रहा है कि कुछ रत्न मोलस्क है, तो यहाँ पर कुछ रत्न मोलस्क हो गए, ठीक है, अब देखते हैं क्या है, कुछ पत्थर मोती है, ये क्या ये निश्काश निकलेगा, कुछ पत्थर मोती ह नहीं जी ये तो कोई निसकर्ज नहीं निकल ला है ऐसा तो कुछ भी नहीं है तो उसका कुछ रत्न मॉलस्क है कुछ रत्न मॉलस्क है यहां भी लिखा है और कुछ रत्न मॉलस्क यहां भी लिखा है तो statement का निसकर्ज जो है वो statement हो नहीं सकता तो यह भी गलत हो गया अब लि इसका लावाँ कुछ मोलस्क रत्न है तो कुछ मोलस्क रत्न इसलिए नहीं माने जाएंगे क्योंकि यह statement का आपोजिट है तो statement का आपोजिट भी statement लिया जाएगा इसका मतलब अगले question की तरफ बढ़ते हैं और अगले question में दिया गया है relation कुछ विचे इस प्रकार के relation दिये हुए है और दिया हुआ है कि a plus b का आर्थ है a plus b का आर्थ है कि चलिए यहां पर लिख भी देता हूं मैं किसी पढ़ना भी ऐसी तो लिखा है a plus b का आर्थ है a b की मा है a plus b जहा पर लिखा है a minus b a minus b का आर्थ है a minus b का आर्थ है कि a b की बहन है तो a जो है वो बहन है उसके बाद a multiply by b a multiply by b में कहा गया है a b का पिता है तो a जो है कौन है पिता है उसके बाद a beta b a beta b जिसमें कहा गया है कि a b का भाई है तो a जो है वो भाई है यह तो हो गए relations अब उच्छा गया है D, A का परदादा या परणाना है, तो D को D का संबंध हमें A से दिखाना है, बीच में कुछ ऐसे relations आने चाहिए कि D, A का परणाना है, इसे जो है हमें परणाना या परदादा बनाना है इसका, यानि बीच में दो पीडियां मम्मी या पिता की आएंगी, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, अब चलिए दर एडिशन्स जो है रखते हैं, देखते हैं किस परकार का बनता है, option wise देखते हैं क्या-क्या option दिए हैं, इसमें options जो हैं, कौन-कौन से दिए हैं, option number पहला देखे, option number पहला क्या कह रहा है, option number पहला कह रहा है, d multiply by c, d multiply by c, और multiply में a का मतलब होता है, पिता, यानि आगया ले का हिस्ते का मतलब होता है, पिता तो यह हो गया है, उसके बाद का गया है, c plus b, c plus b का मतलब हो गया, कि ये जो है मा है, यानि कि c जो है वो मा है, ये पिता है, ये पिता है, ये मा है, यानि इनकी मा, मा के पिता, इनकी म मा के जो पिता है वो तो फिर एक तरीके से नाना जी हो गए तो ya day तक थी सम्भानों तो बंढ रही है अब यह दोनों कौन है Congrats में यह दोनों प्लस है तो इनकी मा जो है वह यह्जै यह यह आध है कि मा और मा की मा जो है वो है सी तो मम्मी की मम्मी जो है मम्मी की मम्मी जो है आपकी परणानी होगी और फिर उनके भी आगे आगे का रिलेशन दिखाए है यहां पर पिता यह तो great grand parents हो गए टिके उसे भी आगे रिष्टा चला गया तो यहां तो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है कुछ relation गलत तो नहीं हुआ है यहां पे कुछ relation गलत लिख रहा है देखे एक relation पूछा जा रहा है D से एक बार यहां पे करके देख लेते हैं शायद हमें आ जाएगा लिखा हुआ है D multiply by C plus B plus A ठीक है तो बिल्कुल सही बात है A जो है उसका समद्द D से बताना है और D को बनाना है पर नाना या पर अच्छा ठीक है बिल्कुल सही बात है थोड़ा सा confusion हुआ यहां पे दादा-दादी के बात नहीं करे है पर दादा-पर दादी के बात करे जा रही तब तो ठीक हो चकता है खोशन, क्योंकि B जो है वो कौन है ? B है A के, B प्लस होने के नाते A की माँ है, अगर ये माँ है, अगर ये मा थे, तो इसके बारे में इसका क्या रेलेशन जर्द देखते हैं, ये जो व्यक्ति है इसकी मा ये है और इनका इनसे क्या संबंद है ये भी प्लस है तो प्लस का संबंद तो ये बताया मा का ही है तो ये भी मा है तो इस व्यक्ति के इस व्यक्ति के मा की मा तो नानी हो गई ठीक है अब नानी जब हो गई तो नानी के multiply किया गया तो पिता नानी के पिता कौन हुए पर्णा नहीं हुए तो बिल्कु सही है एंसर इसका ठीक है तो question number इसका गया है पहले अगले question की तरफ बढ़ा सात मुझे confusion हो गया ते यहाप मुझे लगा कि ना न पुछा जा रहा है कि तो बलकुल सही चले अगले question की तरफ चलते हैं और अगला question कहीँ रहा है next question दीगई छवी को नाइन्टी डिग्री डीगई छवी को घड़ी की 90 डिग्री की सुई की रिशा का में उल्टा गुमाया जाता है और दरपड़ छवी चवी के बेस पर रख करके ली गई हो तो प्रणामी चंचना कैसे होगी बड़ा अश्चा जबने कोशन है कोशन में देखें क्या का गया है ये का गया है कि आप देखें ये सर्कल है सर्कल में यहां कहीं बना हुआ है और एसा ही स्टार जो है इसके थोड़ा सा डइंगन ली इधर की और बना अभी इन्होंने कहा कि इसको 90ई डिगरी पे घुमा देना है 90 डिगरी का मतलब झेल पर है और आप ले आईए इसको इस angle पर ले आएंगे तो यह जनाब इस angle पर है तो यह जनाब इस angle में चले जाएंगे या नहीं इसका जो figure बनेगा उसमें star जो है वो यहाँ पर और यहाँ पर चले जाएंगे चले जाएंगे किनी चले जाएंगे तो यह तो हो गया 90 degree पर घड़ी को उल्टी दिशा में घुमाना होबी, इधर के उर्खमाना था तो इसलिए मैंने इधर के उर्खमा दिया, तो यह तो होगी इस तरह के सज़दा, अब क्या किया किया अब इसकी दरपन चवी चवी के बेस पर रखनी है, यानि कि चवी जो है, है वो यहां पर बनानी है बेस पर बनानी है तो जब छबी बेस पर बनानी है अब ज़रा इसको ज़रा देखते हैं अब ज़रा इसको देखते हैं कि 26 के बेस पर बनानी है बेस पर बनानी है तो इसका मिरर यहां रखा है जब मिरर यहां रखा है तो अब जब यहां पर इसका डाग्राम बनाएंगे तो आप ज़रा देखेगा आप ज़रा देखेगे कि इसका डाग्राम जब बनेगा तो किस त सासी तो यहीं पर मिलें यह तो यहीं पर मिलने लेगा उसके थीक नीचे यहां सबमेब चनाल के बाद यहां पर क्या है आप और मिल रहा है और मिल तो मिल थोड़ा सा आप देखिए तू में भी रहा है वह स्टर के बाद आप देखोंगे। यहाँ पर क्या है यहाँ पर क्या है ड्रह मुव कर जाएंगी सारी चीजidas इधर की ओर Move करेंगी तो वास्तिक रूप में देखा जाये तो इसकी शवी है अगर इसके साथ से देखा जाये तो यह नहीं रहा है यह बहुंहां से ही रहा है यह भी स्चाह से ठीक पहले यह थी थीक पहले तो इसका मतलब यह हुआ कि जो हमारा question number 79 है जो हमारा question number 79 है इसका correct answer कहीं न कहीं चौथे का दिख रहा है ये तोड़ा सा देखने का विशा है अगर आप इसको गौर से बनाएंगे तो फिर सही से आप से बन जाएगा और इसका correct answer आपको यही मिलेगा ठीक है कौन सा मिलेगा? चौथा चौथा इसका correct answer बढ़ते है चले अगले question की तरफ बढ़ते है और अगला question क्या कहे रहा है next question बोल रहा है उस आकरिती का chain करें जो 6 से अलग है उस आकरिती का chain करना है जो 6 से क्या है अलग है इसमें अब इसमें जरा देखिएगा इसी चित्र में जरा देखिए ये जो D बना हुआ है और D के साथ ये जो black किया गया box इसका संबंद क्या है आप देख रहे हैं कि अगर हम इसको 90 degree पर सीधा कर दें इसको 90 degree पर ऐसे सीधा कर दें तो मुझे ये 90 degree पर सीधा करने के बाद कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए था ऐसे ये मुझे ऐसा दिखना चाहिए ये D बना दिया है मैंने और ये box जो बनाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर यहाँ पर black है इस जगह पर black है तो black होने का जो संबंद है वो left hand side पर है अब जिरा इसमें देखते हैं इसको भी 90 degree पर सीधा कर दीजे इसको जब 90 degree पर सीधा करेंगे तो यहाँ पर D तो ऐसे ही मिलेगा D तो इसी पर कार से मिलेगा लेकिन आप देखेंगे कि इसमें जो box है वो इधर के उरकाला है अब इनी दोनों में से कोई एक साही या कोई एक गलत है इसका संबन जो है में तीसरे पता चल जाएगा और कैसे पता चलेगा इसमें तो अलड़ी सीधे बना हुआ है अलड़ी सीधे बना हुआ हुआ और आप देख रहे हैं इसका मतलब यह वाला और यह वाला तो एक ही तरीके गए यह दोनों तो एक ही तरीके गए लेकिन यह वाला जो है इसमें आप देख रहे है अपोजिट डिरेक्शन में ब्लैक किया गया है इसका मतलब भिन्द कौन सा है अलग कौन सा है अलग यह वाला है यह अलग है यह भिन्द है तो इसका मतलब option number B गलत हो गया यह इसका एंसर जोगा option number B यह भी 2 है ठीक है चलिए अगले कुश्चन गी तरफ चलते हैं अगला कुश्चन कहा रहा है ओ स्वारी अगला कुश्चन कहा रहा है result को SULTRE लिखा गया है तो इसी तरीके से IGHTBR को कैसे स्कूट बख किया जागा तो दुद्रा देखें यहाँ पर तो बिल्कुल सिंपल सा एंसर है solve भी करने के दुरूत नहीं है आप देखें इसमें 5 लेटर है इसमें 5 लेटर है इसमें 5 लेटर तो हमें यहाँ भी बीच चाहिए इसका मुझलब करेक्ट एंसर कौन सा जाएगा चार हो जाएगा इसको solve करने की जोगत नहीं है इसके लावाँ इसमें code देखते है जरा देखें क्या लिखा है इसमें लिखा है डेली को अगर ऐसे लिखा जाता है मद्रास को अगर ऐसे ल लिखा गया है ल का code 12 होता है एच का नंबर होता है आठ तो इसको 08 लिखा गया और जो आई है उसका नंबर होता है 09 लिखा गया कुल विलाकर के digits के क्या लिखने है code लिखने है तो Bombay का भी इसी तरीके से अगर हम code ढूणेंगे जब हम Bombay का code ढूणेंगे तो आपको कौन समय लेगे दरा बताइए तोड़ा आसान है तो कुछ कटिन तोड़ेए आप आसानी से डूर सकते हैं Bombay का code और Bombay का code कहीं ने कहीं हमको या तो पहले option दिखेगा या दूसरा option दिखेगा तीसरा option दिखेगा तीसरा option दिखेगा तो सही है यह वाला मत रखिएगा क्योंकि इ 83 के बार आगे चलते हैं आगे बढ़ते हैं 83 के बार आगे चलते हैं 80 next की और देखते हैं क्या है तो यहां पर हमको 84 number question में लिखा है bad and bad and good 325 लिखा जाता है तो बताइए 2 and none को 648 लिखा जाता है और that is bad को 159 लिखा जाता है तो उसी code भाशा में good को क्या कहा जाएगा उतर यहां पर यहां पर एक काम में कर रहा हूं कि यहां पर देखे यहां पर लिखा है कि bad and good यहां पर लिखा है bad sorry यहां पर लिखा है bad यहां लिखा है good and और यहां लिखा है good और लिखा है 325 अभी नहीं से कोई 3 है कोई 2 है कोई 5 है पता नहीं कौन सा है फिर लिखा है two and none लेक कोड हो गया 2, अभ एंड कोड तो पुछा नहीं किया है फिर आगे दरह देखते हैं अभ two and none और that is bad इन दोनों में थो and none and that is bad इसमें कुछ कॉमन दिख रहा है क्या नहीं इसमें कुछ नहीं कॉमन नहीं दिख रहा है लेकिन हमें यहाँ पर कॉमन दिख रहा है कि की बैड यहां पर वी लिलिखा है और इसका Three to Five में कुछ common हो गा इसका मतलब यहां पर बैड का मतलब होता है जब मतलब होता है तो आप बच्चा कौं? गुड और बच्चा काौn और फिल्फट आप इसका कौन रहने बैड कि सा उप्चा आप स्लीim 84 में option number 2 से यह 85 पी तरफ चलते हैं जिरा 85 में क्या पुछा गया है कि लुपत संख्या बतानी है आपको अब देखे 3 से 5 कैसे बनेगा 2 जोडने से बनेगा 5 से 8 कैसे बनेगा 3 जोडने से बनेगा 8 से 13 कैसे बनेगा 5 जोडने से बनेगा और 13 से 22 कैसे बनेगा 13 से 22 बनाने के लिए 9 जोडना पड़ेगा 9 में कितना जोड़े और क्या है यहाँ पर तो पहले तो हमें 2, 3, 5, 9 का relation देखना है 2 और 1, 3 यहाँ पर 1 है 3 और 2, 5 यहाँ एक का दुगना, एक का दुगना 2 तो इस दुगने को 3 में जोड़ दिया गया 5 आगया फिर 5 और 9 का अंतर कितना है 4 इसका मतलब इस 2 का दुगना किया और इस 5 में जोड़ दिया इस 5 में जोड़ दिया तो 9 आ गया इसका मतलब अब हमें 4 का दुगना करना जोड़ना पड़ेगा अब जरा बताइए 22 में कितना जोड़ेगे 22 में कितना जोड़ेगे उसको मल्टिप्लाइए करेंगे नए चार चोको 16 और 17 तो 22 में कितना जोड़ना पड़ेगा 22 में हमें जोड़ना पड़ेगा एक दूनी दो दो तीन पांच नो इसमें मैंने दो जोड़ा फिर तीन जोड़ा पिर पांच जोड़ा अब इसमें क्या जोड़नेंगे 9 जोड़ देंगे, 9 जोड़ देंगे, तो 22 आया, अब 9 में आगे कितना जोड़ देंगे, हाँ, ठीक तो है, 17 जोड़ेंगे, आगे कितना जोड़ेंगे, 17 जोड़ेंगे, 9, 8, 17, 4 दुनी, 4 दुनी, 8, तो 9 में 8 जोड़ देंगे, तो 7 आएगा, और 17 किस में जोड़ देंगे, 22 में, 22 में 17 जब जोड़ देंगे, तो एंसर क्या आएगा, 39 आएगा, तो इसका correct answer क्या हुआ, 39, इसका correct answer क्या हुआ, 39, option number 2, फिर से, okay, next चलते हैं, गे, question number 86, question number 86 कँ दरह करकर देखा है, question number 86 में लिखा है, बक्च्छो के एक पंक में मीना, 24 से 10 इस्तान पर है, इसे करने, यहां से यह बाया है, यह left है, यहां पर यहां पदा दे रहा," चाह पर बच्चों के एक पंति में मीना को अगा पर 16 छ चाह उनकने अ 12b स्थान पर है कांता को राव कि यहां और भी स्थान correct विंगत domain 6 यहां से करें 10 चाहं गांता कंवे निधड यहां कांता को, यहां निध में 11 चाहा रो wed कि कि विनीता दाय चोर से बीश्वें स्थान पर है यह दाया हिस्सा है और यहीं से बीश्वें स्थान पर विनीता है और यहां पर यहां पर यहां पर यह कौन है विनीता है उसके बार विनीता है विनीता दाय चोर से बीश्वें स्थान पर है और मीना के दाय से तीसरे स्था यहां बार मेना के बार तीसरे इसका मतलब मिना और विनाता के बीच में यह दो लोगों का गैप है आपको ध्हाण डखने क्योंकि जोड़ता होगा तो बस अब इसको काउट कर लेना और और क्या करना है अब देखिए अगर यह 11 है यह 20 है तो बीच में आप यहाँ पर इसको कौन सा स्थान देंगे तो क्वा समेंगे उद्षे यह 11 हो गया यह कितना हो गया उगया यह कितना आझ यह निकले विन का गैंभी है और दाएं से 20 है तो इस हिसाब से आगर देखा जाए 13 और 20 है दे देटना और लिके को अगर हम जोड़े बीस और तो 13 को जोड़ें तो हमारे पास में आ जाता है 20 और 13 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा भई 33 आ जाएगा और 33 में से हम एक घटा देंगे तो आ जाएगा 32 इसका मतलब कुल दाएं से लेकर के बाएं तक के बीच में 32 बच्चे हैं पहली बार तो यह क्लियर हो गई अब हमे में पूछा क्या जा रहा है मीना और कांता के बीच में कितने बच्चे हैं मीरा और कांता के बीच में अगर हम बच्चों की संख्या निकालेंगे तो फिर इसका मतलब 3 A ही और 11 इधर 11 और 20 का अंतरrei मतलब नौ यह ए UK नव त्टीन साँख लिए चलिए 87 number question solve करते हैं, 87 number question solve करते हैं, लिखा है 1 से 99, एक से लेकर के 99 की संख्या में 8 कितनी बार आएगा, तो इसमें कोई खास पेंचलाइन जोरूत नहीं है, एक से 99 की संख्या में 8 कितनी बार आएगा, इसको ज़रा देखा रहा है, इसको ज़रा देखा रहा है, इसको यदि अगर देखा रहा है, तो ऐसे solve कर सकते हैं, 8, 18, 28, 38, 38, 38, और बस, दो 100 तक पुछा गया है न, एक से लेकर 99 तक, तो यह कितने हो गए, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, आठ, नौ, दस, दस तो यह हो गया और 88 में दो बार 8 है, तो कितने हो गए टोटल मेला के, 11, 8 तो यह हो गया, अब आप 81 से लेकर के, 81, 82, 83, 83, 84, 85, 86, 87 भी लिखेंगे, और 88 तो लिखी चुके हैं, और 89 भी लिखेंगे, तो अब यह कितने हो गए, एक, तो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, यहनी 11 और 8, 11 और 8 कितने हो गए, 19, 11 और 8 कितने हो गए, 19, इसका correct answer क्या होगा, 90, इसका correct answer होगा, 90, इस प्रेकार से आपको यहां पर इसका answer भी मिल गया, आगे चलते हैं, अगले question की तरफ, अगला question कहा रहा है, P और Q कार्थ, P कार्थ, P कार्थ, प्लस है, Q कार्थ, मल्टिप्लाई है, T कार्थ, डिवाइड है, यह डिवाइड है वाइठी है, और V कार्थ माइनस है, तो इस equation को solve करना है, यानी 18 P बोला जा रहा है, 18 P बोलने का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, 18, और P का मतलब आपको मालू में प्लस है, उसके बाद 12, T का मतलब यहाँ पर क्या है, T का मतलब है डिवाइड, उसके बाद T के बाद 4, Q का मतलब यहाँ पर क्या है, Q का मतलब है multiply, और Q का मतलब है multiply है, और तो फिर उसके बाद लिखा हुआ ह माइनस वी का मतलब कितना है माइनस और उसके बाद 10 अभी सेक्वेशन को सॉल करना है तो सबसे बहुत कर देंगे तो कितना आएगा तो आट यह 24 हो जाएगा यह ठीक है यह कितना हो जाएगा सब्सक्राइब करेंगे तो कितना आएगा अगले कुशन की तरह पढ़ते हैं कि अगला कुशन कह रहा है देखिए यहाँ पर कुछ शब्द दिये गए हैं इस शब्द के नीचे विकल्प दिये गए के वल एक शब्द में प्रस्म के अक्षरों से बन सकते हैं अब नहीं बन सकते हैं मतलब यहाँ पर थोड़ी से आपको अंग्रेजी कर रहत है एक शब्द दिया गया इससे कौन सा अंग्रेजी का शब्द बनाया सकता है नेस्ट्रोज यह लिख सकता हुआ और इससे बढ़ने वाला शब्द कॉस्सा पुटता है तिसमें भी यूज हुआ है और यह शमेल है तो नहीं होंगे उसका टेल और रोजी आप देखिए यह थीज़ीमें आप देखिए हैस का प्रयोंकिया गया है इससमें नहीं है इसमें कई नहीं है इसमें पर मतलब 24, hot का मतलब 38, तो fear का मतलब क्या होगा, 91 number question की तरफ बढ़ते हैं, और 91 number question में, देखें, c का मतलब 24 कैसे है, c का मतलब 24 इस प्रकार से है, कि आप जब उल्टी वर्ण माला लिखेंगे, जब उल्टी वर्ण माला लिखेंगे, तो c का opposite होता है, होता है, c का opposite x होता है, तो x का आपने code यहां पर लिख दिया और कुछ नहीं की है, इसे प्रकार से hot को अगर देखें, hot, h o t, तो इसको भी आपको opposite लिखना है, h का opposite आपको मिलेगा, h का opposite मिलेगा 19, एनिकी s मिलेगा, उसका मतलब होता है 19, o का मतलब हो जाएगा, आपका 15 लिखा हुआ है, तो 15 को आप 27 से गटाएंगे, तो कितना हैगा, देखेंगे, इसका code कितना लिखा हुआ है, इसका करना क्या है, इसका करना यह है, तो f e a r लिखा हुआ है, तो f का opposite, यानि 7 का opposite, f की संगे 6 होती है, 27 में से 7 गटाएंगे, 27 में से 6 गटाएंगे, तो opposite निकल आएगा इसका और यह निकलेगा 1 case, इसी प्रकार से 5 गटाएंगे 27 में से, तो 27 में से 5 गटाएंगे तो निकलाएगा 20 और इसी प्रकार से यहां पर निकालेंगे तो यह तो 26 आजाएगा और यहां पर 27 में से प्रकार से हमको देखने को मिल रहा है कि इसका करेक्ट अंसर यह हो गया आगे देखते हैं अगला कॉश्चन में चलेंगे तो कॉश्चन नंबर 91 है यह 91 को देखते हैं 91 तो solve और 92 यहां पे लिखा है पपी का जो संबन्ध है उससी अप्रकार गुमी का संबन्ध किसे होगा तो जो डौगी होताए उसका जो छोटा बच्चा होता है उसको पपी बोलते हैं तो इसका मतलब यहां तो इसके बच्चे का नाम मताया जा रहा है तो बुन्नी जो है वो खर्गोश के बच्चे को का जाता है ठीक है तो इसका correct answer क्या हो जाएगा खर्गोश 92 नमबर में चलते हैं इस शंकला में पर्चवाशक चलने के स्थान पर क्या आएगा यह question दिया हुआ है लिखा हुआ है Q अब देखें यहां पर बहुत यह आसानी से इस तरी के question जो है इसी प्रकार से solve के आते हैं यह लिखा है Q फिर लिखा है U फिर Y तो आगे देखना है Q कि नमबर कितना होता है U का नमबर होता है 21 अब देखें 17 से 21 आप गए चार गए ना आगे तो इसका मतलब Q और 4 यू में 4 जोडएंगे यानि कि 21 में चार जोडएंगे तो 25 आएगा तो 25 देखें आप य के value लिखा हुआ है और Y में 4 जोड़ दीजे य में 4 जोडएंगे तो Z और Z के आगे 3 यानि कि C तो C से शुरुवात के वल इसी option में हो रही है और किसी option में सीसे शुरुवात होई नहीं रही है इसका मतलब यह हो जाएगा इसका मतलब यह हो जाएगा 93 नंबर Q का एंसर हो रहे है निम्लिकित को जल्मों से विशम को चुनिए विशम में सडक एरक्राफ्ट पोल और सुरंग तो बतक तो पक्षी है बाकी सारे पशु है तो यह अलग हो गया फिर question क्या किया गया है नीचे दिये गए चित्र में त्रिबुच लड़कियों को दर्शाता है तो यह हो गया बाई त्रिबुच यह किसको है girls को यह girls को दर्शार है वर्ग जो है वो लड़कों के महा विद्या पढ़ने आले विद्यार्थियों को प्रशित करता है यह जो है विश्व द्याले में यूनिवर्स्टी में पढ़ने आले विद्यार्थियों को स्टुडेंट्स को प्रशित करता है विश्व विद्याले का कौन सा हिस्सा है जहां लड़के और लड़कियां दोनों अध्य पर तो इसमें संख्या कितनी हो गई तो इसका क्रेक्ट एंसर क्या जाएगा दो कॉमन पूछा गया था ना इसलिए इसका क्रेक्ट एंसर आ गया तो चले अगले कुशं की तरफ पढ़ते हैं अगला क्वशं क्या एं क्वेश्टन नमबर 97 97 में उस शब्द को चुने जो तारकिक संबंदों को पून करता हो लिखा है नौगरी बेरोजगारी बेरोजगारी नौगरी करता है जो बेरोजगार होगा उसे नौगरी मिलेगी तो भाईया मुद्रा किसे मिलेगी गरीब व्यक्ति को जो गरीब हो उसे मुद्रा की जुरत है जो बेरोजगार उसे नौकरी की जुरत हो तो इसका मतलब इसका correct answer क्या हो गया है जब आगे चलते हैं अगले कोशन के तरफ अगला कोशन कह रहा है वसंत कहता है मेरी जितनी बहने हैं उतनी भाई है देखिए यह कोशन भी काफी अच्छी तरीके से कोशन एक्जाम में आते हैं और यह थोड़े से कंफ्यूस करते हैं इसके लिए कोई फर्मुला लगाने कहा जरूत नहीं है आप असानी इनके आट भाई है इसकी आदी बहने यह मानते हैं वसंत पर वेशाली के भाई बहन में प्रिवार के सेसनल क्या था नमबर एक को उठाते हैं इसमें भाई लिखा हुगा है आट उसमें भाई लिखा हुई राथ, आठ और बहन लिखी हुई ए, छे, अगर हम वसंत की बात मानते हैं स्था है की सदा में उसमें बहन झाल ईधे जया हिते हैं. और 5 बहने, अब दर्बा देखते हैं, वसंद कहता है, मरी जितनी बहने हैं, उतनी भाई हैं, तो अब यहाँ पर अब अगर आप यहाँ पर वसंद को अठा देंगे, तो बच्छे का 5 तो पांच बहन और पांच भाई तो हो गया अब बहन की तरफ से मिला लेते हैं बहन की तरफ लिखा है बहनों में से प्रत्य के पास जितने भाई है उसकी आधी बहन है जितने भाई है उसकी आधी बहन तो बहन जो है यहां पर बची चार क्यों कि यह स्टेटमेंट जो है वै पांच भाई और चार बहन कहीं है तो तरफ से करते हैं तो चार भाई हो गए और चार बहन होगे तो यह तो बराबर है लेकिन रहा बहन की तरफ से देखते हैं तीन है और 3 जो है वो 4 का आधार नहीं होता है यह भी गलत है option number 4 यह इप्चा यहीं सही हो जाएगा जब चक्क कर के देख लेते हैं लिडिगर चार भाई और 3 बहन तो एक भाई रहा देते हैं यहां से तो 3 भाई और 3 बहन तो और यहां पर बहने एक हटा देंगे तो बचेंगी दो बहन और चार की अधिकत्ति हो जाती है चार की आधिकत्ति हो जाती है तो बिलाकर करके ऑप्षिन नमबर 4 से हो गया ठीक है चलिए आगे चलते हैं अगले कोशन की तरफ क्वेशन नमबर 99 99 और 100 एक साथ ही करने को मिलेगा यहां पर लिखा हुआ है मेट्रो सहयक की लिपिखित से अधिक है सिल्फल से बात कही गई है कि पी का यो प्रापतांग है कि का सब्भ़ापतांग के वह कि का से जाधा कर दिया पी का प्राप्तांग लेकिन एस से कम है एस से कम है यानि कि एस के प्राप्तांग पी से जाधा है जाधा है तो यह एक रिलेशन बन गया आगे जो है क्या का ज़र है कि क्यों के प्राप्तांग 79 है क्यों के प्राप्तांग जो है वो 79 है देखते हैं इसका क् तो आर के प्राप्ता अंक केवल T से अधिक है अब बताईए अब बताईए कि निम्तम प्राप्तांकों में दिती स्थान पर कौन है तो सबसे पहले तो इसको उक्रम से लगा लिया जा है उक्रम से लगाएंगे तो एक्रम तो हमें मिलेगा एक्रम तो हमें S, P और Q का मिलेगा S, P और Q का मिलेगा एक्रम और हमें R और T भी लगाना है कि प्राप्तां के वल करद दिक हैं अब कुशन पुछ में निम्नतम प्राप्तांकों पर यह पर सब कर दिक परिक्षा में दुति यह सर्वच स्थान प्राक्त करना दूटि यह सर्वच स्थान स्थान भी रहा होगा तो इसी प्रकार से हम लोग set number 2 को जो है अगले दिन लेकर कहेंगे और इसको solve करेंगे और इसी प्रकार से GS जो है GS और इस तरह के चल चुका है और जो रोली का यह तिवहार आ रहा है इसमें धेर सारी शुब कामना है सभी को सुब कामना है धेर सारी को अच्छे से रंग के लिएगा इस प्रकार से रंग के लिएगा कि आपका जो तिवहार है वो शुब है और साथ ही साथ आप अपने तिवहार यानि NTPC भी आपका एक तिवहार है इसको मनाने के भी त्यारी करते रहे है यह भी आपकी जिनिगे में काफी अच्छे रंग लेकर करते आएगा सो मीद करते हैं कि आपके सेशन पसंद आया पसंद आया तो से लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करिए दोस्तों को जरूर रताइए तैंक यू एंड हाव अगुट लेट